हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल टेक वेब में। आ, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये जो नया virus आया है जो एक दो दिनों से बहुत सारे कंप्यूटर्स में स्प्रेड हो रहा है। आ, दोस्तों अगर आपके computer में भी ये virus आता है तो बिलीव मी ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक virus है। अगर हम बात करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वायरसेस की, चाहे हम बात करेंगे वर्म की, ट्रोजन की, एडवेयर की, स्पाईवेयर की। आ, दोस्तों जो उनका सिंपली काम होता है आपके computer को वो स्लो डाउन कर देते हैं, लेकिन जब आपके computer में ये virus, ये ransomware अटैक आता है तो आपकी जितनी भी फाइल्स होती है वो encrypt हो जाती है विद द पर्टिकुलर extension, और आप किसी भी फाइल को, चाहे फ़ोटो हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, ईमेल हो, टेक्स्ट हो, आर्काइव हो, किसी भी फाइल को आप ओपन नहीं कर सकते। और आपको एक नोट दिया जाता है हर एक फोल्डर में रीडमी नोटपैड के नाम से, और जब जैसे आप वो नोटपैड खोलते हो तो आपको वहाँ पे पता चलता है कि आपकी सारी फाइल्स इंक्रिप्टेड है और आपसे ransom की डिमांड होती है। Ransom होता है कि मुझे आप पैसे दो, बदले में मैं आपकी फाइल्स को रिकवर करके दूंगा। आपको लगभग 980 डॉलर्स की डिमांड वो करते हैं। अगर आप 24 घंटों में पे करते हो तो 480 डॉलर्स। लेकिन जो हमारी रिकमेंडेशंस है, ransom पे करना एक इलीगल काम है और कोई भी जो है इदारा आपको ransom पे करने की इजाज़त नहीं देती है। हालांकि अगर आप ransom पे भी करते हो, पैसे उनको दे भी देते हो, इसमें कोई गारंटी नहीं है कि आपकी जो फाइल्स है वो आपको रेस्टोर करके देंगे। और इससे और एक चीज़ का खतरा है कि इससे और क्राइम और virus attacks बढ़ जाते हैं। अगर आपको याद ना हो तो 2017 में कुछ इसी तरीके के केसेस हुए थे। वाना क्राई नाम आ, नाम का एक virus अटैक हुआ था जिसने मिलियंस में पब्लिक एंड प्राइवेट कंप्यूटर्स को इफेक्ट किया था और मिलियंस में उसने ransom डिमांड की थी, कहीं ना कहीं उन्होंने हासिल भी की थी। तो उसके बाद से ही ये क्राइम बढ़ता रहा और अगर हम आज के दौर में बात करेंगे तो हर एक हफ्ते में एक नया वारंट आता है। दोस्तों अगर हम बात करेंगे ये virus आता कहाँ से है और कैसे आप इस virus के साथ डीलिंग करेंगे, कैसे रिमूव करेंगे और कैसे अपने फाइल्स को रिस्टोर करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले बात करते हैं ये virus आता कहाँ से है। 90% केसेस में अगर हम देखेंगे इस virus का आना सिर्फ इसलिए है अगर आप किसी टोरेंट फाइल, किसी क्रैक फाइल, किसी ऐसी फाइल को एक्सेस करना चाहते हैं जो कि इलीगल है या कोई इलीगल वेबसाइट आप विजिट करते हो कोई क्रैक फाइल डाउनलोड करने के लिए, तो 90% केसेस में वहां से ही ये virus आता है। तो इसमें कहीं ना कहीं आपकी भी गलती हो जाती है अगर आपके PC में ये virus है। अब अगर आपके पास विंडोज़ 7 है या विंडोज़ 7, हाँ, विंडोज़ 7 या विंडोज़ सी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, विंडोज़ 7 को आप जल्द से जल्द विंडोज़ 8 या विंडोज़ 10 में तब्दील करें, क्योंकि उसमें ransomware अलर्ट का एक ऑप्शन है। अगर आपके PC में आ, कभी भी ransomware आता है, आपने वो नोटिफिकेशन टर्न ऑन की है, तो आपको पहले ही पता चलेगा कि ये भैया ransomware, ransomware आने वाला है, तो आप उसको वहाँ से डिलीट कर सकते हैं ताकि आपका जो फर्दर डैमेज है वो ना हो।
आपको सर्च में लगाना है ransomware प्रोटेक्शन, तो वहाँ पर ही ऑप्शन आता है। अब अगर आप इस वायरस के शिकार हो चुके हैं, अब आपको क्या करना है, कैसे डीलिंग्स करनी है। देखिए, जैसे ही आपके कंप्यूटर में ये वायरस आता है, आपके आपकी जो होस्ट फाइल होती है जहां पर आपके आईपी एड्रेसेस होते हैं, वहां पर कुछ अननोन आईपी एड्रेसेस ऐड होते हैं, जो कि अटैकर होता है वो रिमोटली आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है, आपके पासवर्ड्स के साथ खेल सकता है, आपकी जो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है उसके साथ छेड़खानी कर सकता है। पहला काम जो आपको करना है, मैं आपको अभी स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि कैसे आप इस वायरस के साथ डीलिंग करेंगे। आपको ये होस्ट फाइल चेक करनी है और अगर कोई अननोन आईपी एड्रेस वहाँ पे आपको मिल जाता है तो वो अननोन आईपी एड्रेस आपको डिलीट करना है। उसके बाद आपको एक लेजिटिमेट antivirus से अपना कंप्यूटर स्कैन करना है। ऐसा ना हो कि आप कोई फ्री वर्जन, कोई क्रैक वर्जन डाउनलोड करें कहीं से और वहाँ से स्कैन करें, क्योंकि ये आइडेंटिफाई नहीं होता है। और अगर हम देखेंगे, अगर ये आइडेंटिफाई होता इतना ईजी करना, तो विंडोज़ डिफेंडर जो आपके पीसी में होता है तो तभी फिर डिफेंडर ने इसको फाइंड किया होता। सच बात तो ये है कि आपको एक लेजिटिमेट antivirus चाहिए। अगर आपके पास पहले से ही है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं एक लिंक दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आप वो यूज़ कर सकते हैं। सिस्टम केयर जो होस्ट फाइल को एडिट करेगा, जो आपके पीसी में जितने भी मालवेयर है उनको डिटेक्ट करके उनको क्वारंटीन करेगा और जितने भी आपकी रजिस्ट्री चेंजेस हो गई होंगी इस वायरस से तो वो जो है ठीक हो जाएगी। अब अगर हम बात करेंगे, जैसे आपके कंप्यूटर में ये वायरस आता है तो आपको बहुत सारे कमेंट्स देखने को मिलते हैं नीचे। अगर आप इस वीडियो के नीचे भी देखेंगे तो बहुत सारे आपको कमेंट्स देखने को मिलेंगे जहां पर आपको लोग रिकमेंड करेंगे कि आप इंस्टाग्राम या फेसबुक या वहां से आपको ये ये बंदा या वो बंदा आपकी फाइल्स को decrypt करके देगा। तो believe me, they are just fooling you. आप किसी को भी भरोसा ना करें और किसी को भी कोई पैसा पे ना करें, ठीक है। अब पहला काम आपको ये करना है कि किसी को भी पैसा पे नहीं करना है। अब उसके बाद आपको अपना कंप्यूटर, जैसे मैंने बोला कि स्कैन करना है। जैसे आपका कंप्यूटर स्कैन होगा उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि क्या-क्या स्टेप्स आपको करने हैं। और इसके लिए हमें अगर देखिए, अगर आपका डेटा इंपॉर्टेंट है तो आपको स्टेप्स करने हैं। अगर आपका डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप सिंपली अपने पीसी को फॉर्मेट कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, आप अपने पीसी को यूज़ कर सकते हैं, फॉर्मेट करें। अब ये जो ransomware है इसके दो टाइप्स हैं, एक होता था ऑनलाइन आईडी और दूसरी है ऑफलाइन आईडी जो इंक्रिप्शन है। ऑफलाइन आईडी का decrypter आ चुका है, जो कि मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और आप आपकी अगर इंक्रिप्शन ऑफलाइन है तो आप वो decrypter यूज़ कर सकते हो जो स्टॉप DJVU से है। अगर आपको नहीं पता कि आपकी इंक्रिप्शन क्या है तो आप अपने रीड readme file में जाएंगे, वहां पर आपको जो है पर्सनल आईडी करके एक वो होगा, एक नोट होगा पर्सनल आईडी, अगर एंडिंग विद टी वन से है तो आपकी जो फाइल इंक्रिप्शन है वो ऑफलाइन है, तो आप आराम से उसको decrypt कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी जो इंक्रिप्शन है वो ऑनलाइन है तो आपको फिर जो है कुछ डेटा recovery software की मदद से अपने डेटा को रिकवर आप कर सकते हैं, अगर आपकी shadow copies अभी तक इफेक्टेड नहीं है। मतलब कहने का ये है, जैसे ही आपके पीसी में ये वायरस आता है तो पहले आपका hard disk ये encrypt होता है, आपकी shadow copies अभी इफेक्टेड नहीं होती है। अगर आपने जल्दी से प्रोसेस किया है और जल्दी से ये जो software का नाम है ये है रिकवर इट, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, क्योंकि इसकी जो मार्केट रेट है लगभग छः सात हज़ार रुपये के आसपास है, जो आपको तीन चार सौ रुपये में आपको मिल जाएगा।
आपको उससे अपना कंप्यूटर स्कैन करना है रिकवरी के लिए, और अगर कोई भी फाइल रिकवर होती है तो आप फिर लकी हो। अगर उसी extension से होती है, जैसे मान लो आपके पास कोई A B dot A B C D extension आया है, तो आपको अगर उसी extension के साथ आपकी फाइल्स रिकवर होती है तो दैट मीन्स आपका जो आपकी जो shadow copies है वो भी इफेक्टेड है। लेकिन shadow copies with in twenty four hours या विद इन 36 आवर्स कभी कभी इफेक्ट होती है, तो आपको ट्राई करना चाहिए। ये मैं ये मेरी रिकमेंडेशन है। तो फिलहाल हम चलते हैं कंप्यूटर के मेन स्क्रीन पे, जहां पे मैं पहले आपको फ्री वर्जन दिखाऊंगा कैसे आप रिकवर करेंगे, उसके बाद हम रिकवर की भी बात करेंगे और बाकी दीगर software की भी बात करेंगे। फिलहाल चलते हैं कंप्यूटर के मेन स्क्रीन पर।
जो मेन काम आपको करना है, आपको अपनी होस्ट फाइल चेक करनी है। होस्ट फाइल वो वाली फाइल होती है जहां पर आपके कंप्यूटर के मेन आईपी एड्रेस सेव होते हैं। वहां पे देखना है कि अटैकर ने कोई और आईपी एड्रेस तो नहीं रखा है। अगर वहां पे कोई आईपी एड्रेस होगा तो हमें उसको रिमूव करना है, क्योंकि अगर आप उसे रिमूव नहीं करेंगे तो अटैकर आपके पर्सनल डेटा के साथ छेड़खानी कर सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको स्टेप्स बताता हूँ क्या करते हैं। तो यहाँ पे पहले आपको सर्च में आना है, चाहे विंडोज सेवन, एट एंड टेन यूज़ कर रहे हो। उसके बाद आपको यहाँ पे नोट पे लगाना है। नोट आपने लगा दिया तो यहाँ पे हमेशा आपको राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करना है, तब जाके आप अपने होस्ट फाइल को एडिट या चेंज कर सकते हो। तो इस तरह से आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। उसके बाद दोस्तों आपको येस करना है और यहाँ पे नोटपैड की फाइल खुल जाएगी। यहाँ पे फाइल का ऑप्शन है, उसको यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये जो डायरेक्टरी है वो फॉलो आपको करनी है। पहले आपको अपने कंप्यूटर में आना है, उसके बाद उस ड्राइव में जिस ड्राइव में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड है, तो मेनली सी ड्राइव में होता है, सी ड्राइव में आना है और उसके बाद आपको यहाँ पे विंडोज़ का एक फोल्डर दिखेगा, वहाँ पे आना है। विंडोज़ के बाद आपको और एक फोल्डर यहाँ आपको सर्च करना है सिस्टम 32, तो यहाँ पे सिस्टम 32 में आना है और यहाँ पे आपको और एक फाइल दिखेगी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आ जाता हूँ, ड्राइवर्स के नाम से आपको एक फाइल दिखेगी, फोल्डर दिखेगा, तो यहाँ पे आना है। उसके बाद ईटीसी में आना है और यहाँ पे आपको ऑल फाइल सेलेक्ट करनी है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको होस्ट फाइल है। अब अगर एक ही होस्ट है तो इस पर क्लिक करके एडिट करना है, अगर दो होस्ट है तो दोनों को करना है। अगर यहाँ पे आपके पास होस्ट फाइल नहीं है तो इसको सिंपली इग्नोर करना है इस स्टेप को। तो यहाँ पर मेरे पास एक होस्ट फाइल है और अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ तक जितने भी आईपी एड्रेस है वो आपके आईपी एड्रेस होते हैं, लोकल आईपी एड्रेसेस होते हैं। अगर कोई भी आईपी एड्रेस इसके बाद में आता है तो सिंपली आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करके उनको डिलीट कर देना है और यहाँ पे आपको सेव करना है। दोस्तों उसके बाद जब आप ये प्रोसेस करेंगे तो आप अपने सिस्टम को फिर आराम से यूज़ कर सकते हैं। आपको अपने डेटा की चिंता नहीं होनी चाहिए कि और कोई डैमेज होगा, क्योंकि जो एक्सेस अगर अटैकर का होगा तो वो अपने होस्ट फाइल के जरिए जो है ख़त्म किया है। लेकिन ये जो प्रोसेस है आपको पहले ही दिन करनी है, क्योंकि अगर आप पहले दिन या दूसरे दिन ये प्रोसेस नहीं करेंगे तो आपका टास्क मैनेजर और आपका पूरा सिस्टम बिल्कुल हैंग हो जाएगा। अब ये स्टेप करने के बाद दोस्तों आपको अपना पीसी एक लेजिटिमेट antivirus से स्कैन करना है। अगर आपके पास पहले ही कोई लेजिटिमेट antivirus है, प्रीमियम वर्जन होना चाहिए, क्योंकि ये जो virus है ये बहुत ही खतरनाक है। अगर आप कोई फ्री वर्जन या कोई क्रैक वर्जन डाउनलोड करते हो तो ये डिटेक्टेबल नहीं होता है, इसलिए आपको एक अच्छे antivirus की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं आपको लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आपके पास प्रीमियम antivirus नहीं है, अगर आपके पास पहले से ही है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। यहाँ पर एडवांस सिस्टम केयर की, क्योंकि इसमें क्या होगा कि जब आपके पीसी में virus आता है तो मालवेयर के साथ साथ आपकी जो रजिस्ट्री फाइल्स होती है वहाँ पर भी कुछ चेंज हो जाती है। तो ये जो software ये प्री डिफाइंड है, ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली वो रजिस्ट्री चेंज भी अंडू करेगा। तो यहाँ पे आपको दोस्तों पहली, पहला काम क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है, इसको डाउनलोड करना है, एक्टिवेट करना है और उसके बाद इसको आप यूज़ करना है। अब आपको पहले केयर पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्कैन पे क्लिक करना है और ये ध्यान में रखना है कि ये जो सारी फाइल्स यहाँ पर है एक्सटेंशन इनको सिलेक्ट रहने देना है। अब जो दूसरा है यहाँ पर स्पीड अप, इस पर आपको क्लिक करना है स्पीड अप पे, और स्पीड अप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आ, इस पे आपको ऑप्टिमाइज करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको स्टार्टअप में आना है और यहाँ पे देखना है अगर कोई ऐसी फाइल खुद ब खुद स्टार्टअप में हुई है जो आप, जो जिस फाइल को आप नहीं जानते हो, जिस software को आपको आप नहीं जानते हो, तो सिंपली उसको यहाँ पे डिसेबल कर देना है, ठीक है। अब इसी तरह से हम आपको यहाँ पर सर्विसेज में आना है तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है हम मिनिमाइज यहाँ पर बैक आएंगे और उसके बाद यहाँ पर आप यहाँ पर प्रोटेक्ट भी है तो यहाँ पर भी देखना कि जो सारे ऑप्शंस है ये ऑन है। अब आपने स्कैन भी कर लिया, जो भी यहाँ पे मालवेयर डिटेक्ट होता है उसको सिंपली आपको जो है रिमूव कर देना है या क्वारंटीन करना है। अब ये जो पहली प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें आना है रिकवरी पे। देखिए जो आपका ransomware अटैक ये जो क्यू डी एल ए है ये दो टाइप्स का है, एक आता है ऑफलाइन, एक आता है ऑनलाइन। तो आजकल 70-80% केसेस में ऑनलाइन आईडी होता है और ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट या कुछ फाइल्स आपकी ऑफलाइन आईडी से भी encrypt होती है। अगर आपकी फाइल्स ऑफलाइन आईडी से encrypt है तो उसके लिए आपको स्टॉप DJVU का decrypter है, वो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूं, आप वो यूज़ करके आप अपने डेटा को decrypt कर सकते हैं। अब आपको ये दोस्तों कैसे पता चलेगा कि आपकी जो इंक्रिप्शन मेथड है वो ऑफलाइन है ऑनलाइन है? सिंपली आपको क्या करना है, जो आपको हर एक फोल्डर में रीड मी फाइल दी गई है उसमें पर्सनल आईडी दी होगी, तो उसको सिंपली चेक करना है और वहां पर देखना है अगर वो आईडी एंडिंग विद टी वन है तो इसका मतलब है कि वो फाइल आपको encrypt है विद ऑफलाइन इंक्रिप्शन मेथड। उस टाइम पे आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आना है, इसकी भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं देने वाला हूँ software की, जो ये स्टॉप DJVU decrypter है, E M S I decryptor, तो ये आपको दोस्तों चलाना है और इसको यहाँ पे आपको रन कर देना, रन करना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पर आएंगे हम। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, जिस भी ड्राइव का डेटा आपको यहाँ पे encrypt हुआ है वो वाला यहाँ पे आपको ड्राइव सिलेक्ट करनी है और उसके बाद आप यहाँ पर फोल्डर भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको decrypt पे क्लिक करना है। अब यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे आपकी जो आईडी है वो ऑफलाइन है तो यहाँ पर डिक्रिप्शन सक्सेसफुल आएगा, अगर नहीं तो यहाँ पर decryption impossible because the variant is online key, तो इस तरीके का मैसेज आएगा। अगर आपकी फाइल ऑनलाइन है तो उसके बाद दोस्तों जो हमारे पास सेकंड मेथड है मैं आपको बताता चलूँ कि वो है टेस्ट डिस्क फोटो रैक, ठीक है। अब इस तरीके का आपको software एक मिलेगा, इसको सिंपली आपको डाउनलोड करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना है। ये पहले जो है ये फ्री वाला वर्जन है, मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे यूज़ करना है। अगर इसने काम नहीं किया तो फिर हमारे पास एक प्रीमियम जो है recovery software है जिसका नाम है रिकवर it software जो लगभग अगर आप मार्केट में देखेंगे सात आठ हज़ार रुपये का software है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जहां पर आप उसको तीन चार सौ रुपये में खरीद सकते हैं और वो काम हंड्रेड परसेंट करेगा अगर आपकी shadow copies इफेक्ट नहीं है। shadow copies मतलब जब आपके कंप्यूटर में ये virus आ जाता है, अगर आपने जल्दी से अपना सिस्टम शटडाउन किया या आप जल्दी से रिकवरी करना चाहते हो, अभी आपके कंप्यूटर में virus आया है और अभी अभी एक या दो घंटे में आपने ये काम कर लिया है या दो तीन घंटे में आपने ये काम कर लिया है, तो तब तक आपकी shadow copies इफेक्ट नहीं होती है। तो इस तरह से जो ये रिकवर इट है वो आपकी shadow copies को वापस ले आएगा और आप अपने डेटा को रिकवर कर सकते हैं। अब पहले हम बात करेंगे टेस्ट डिस्क कैसे काम करता है। यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट करना है पहले फाइल और इस तरीके के एक फोल्डर दिखेगा आपको। फिर उसके बाद नीचे आना है और ये जो क्यूपी फोर ट्रैक अंडरस्कोर विन है यहाँ पे आपको ओके करना है, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको दोस्तों येस पे क्लिक करना है और येस पे क्लिक करने के बाद आपको इसका इंटरफेस अभी देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों इसको टाइम लगता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो इंटरफेस है, मेन इंटरफेस, वो यहाँ पे खुल गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको होल्ड सेलेक्ट करनी है। होल्ड सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको फाइल फॉर्मेट्स में आना है और यहाँ पर मान लो अगर आपके पास कोई पीएनजी फाइल थी जो आपको रिकवर करना चाहते हो तो यहाँ पर पीएनजी लगाना है, कोई जेपीजी है तो जेपीजी लगाना है, पीडीएफ फाइल है तो पीडीएफ लगाना है, वो सारे आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देने हैं। उसके बाद ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको दोस्तों ब्राउज में आना है और वो लोकेशन देनी है जिस लोकेशन पे आपको ये डेटा सेव रखना है। मान लो मेरे पास ये टेस्ट डिस्क है तो यहाँ पर मैं और एक नया फोल्डर एक बनाऊंगा। तो यहाँ पर मैंने एक नया फोल्डर बनाया है और मैं उसी में जो डेटा है वो सेव रखना चाहता हूँ। अब यहाँ पे मेरा फोल्डर बन गया है। अब यहाँ पर आपको लास्ट वाला जो चीज़ है यहाँ पर सर्च करना है। अब सर्च जैसे आप करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, अगर कोई भी फाइल यहाँ पर रिकवर होती है तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। फिलहाल मैंने यहाँ पे दो ही extension सेलेक्ट किए थे, J P N G and J P G, तो कुछ फाइल्स हमारी रिकवर हो रही है और अगर हम उसी फोल्डर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी कुछ फाइल्स जो हमें वापस मिल रही है। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने ये टेस्ट डिस्क है, यहाँ पर आपको न्यू फोल्डर है और उसके बाद अगर आप अंदर जाएंगे तो यहाँ पर और एक फोल्डर बनेगा जिसमें आपका जो डेटा है वो आ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ फाइल्स हमारी वापस आ रही है। तो इस तरह से आप अपने डेटा को रिकवर कर सकते हैं। अगर इस मेथड में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो देन डेफिनेटली आपको रिकवर ट्राई करना चाहिए और वो आपको virus वहाँ पर एक जो है ऑप्शन आएगा रिकवर virus अटैक डेटा, उस पर क्लिक करना है। अगर software ने काम किया तो डेफिनेटली जो है आपको हेल्प हो जाएगा। अगर आपकी shadow copies इफेक्ट है फिर भी आपका डेटा रिकवर होगा, लेकिन उसके एंड में वही extension फिर से लगेगा virus वाला, क्योंकि आपकी shadow copies भी इफेक्ट हो गई होगी। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा। और जो ये लास्ट वाला software है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जो आपका रिकवर इट है, उसकी एक्टिवेशन प्रोसेस भी वहाँ पर ही है जहाँ पर आप इसको डाउनलोड करेंगे। आपको देखना है कैसे एक्टिवेट करना है और कैसे आपको यूज़ करना है। तो फिलहाल ये था आज का वीडियो। हमें दीजिए इजाज़त, आप रखिए अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़।